Hey guys, welcome back to my channel. In Har Kaur Super Beauty Hacks, today is the professional makeup practical class for mehndi or haldi makeup look. It's basically all about haldi makeup look detailed में कैसे करते हैं। First of all we have to tie my hair. आपको क्लाइंट के या फिर अपनी HALDI MAKEUP LOOK करें तो अच्छे से अपने हेयर्स को टाई कर लीजिए। कोई भी फाउंडेशन वगैरह आपके हेयर्स में नहीं जाना चाहिए। एंड uh, सबसे पहले फेस को क्लेंस करना है, डर्ट डस्ट को रिमूव करके टोनर को अप्लाई कर लीजिए जो मैंने अप्लाई किया है। That is from Alps Goodness का कुकम्बर टोनर, बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। Now I am gonna to moisturise my skin, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है चाहे कोई भी सीज़न हो। सो, यहाँ पे मैं पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। ये आता है with vitamin E with hyaluronic acid, बहुत अच्छा फेस मॉइस्चराइज़र है। Definitely you guys have to try it. And uh, उसके बाद हम अपनी स्किन केयर और makeup के बीच में फाइव टू टेन मिनट्स का गैप रखेंगे। उसके बीच में यहाँ पे अपने लिप्स को अच्छे से बाम uh, को अप्लाई करके एंड उसके बाद हाथ से मसाज कर रही हूँ। Now it's time for sunscreen. So sunscreen fifty plus आपने S P F try apply करना है एंड अच्छे से अप्लाई करना है जितना भी विजिबल पार्ट है। So now my skin care is ready, my skin is ready for makeup. So first step is always primer. तो यहाँ पे मैं पर्पल का जेल बेस प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। इसको आपने अगर फिंगर टिप्स की हेल्प से अप्लाई कर रहे हो तो अच्छे से डैम्प करके आपने इसको यूज़ करना है। एंड uh, अपना आई एरिया हो गया, नेक एरिया हो गया, ईयर्स हो गए, इन चीज़ों को भी आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं एन वाई बे का फुल कवरेज फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा चीप है लेकिन मुझे अच्छा लगा एंड सो आई थिंक मुझे ये ट्राई करना चाहिए था और मुझे इसका रिव्यू भी करना है, इसलिए मैं इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। एंड हम इसको डॉट मेथड्स में आप अप्लाई कर सकते हैं। एक ही जगह पे आपने बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट अप्लाई नहीं करना है, वो क्या होगा, अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा। तो अभी हम कंसीलर ले रहे हैं और अपर लिड और लोअर लिड दोनों जगह पे आपको अच्छे से कंसीलिंग करनी है, क्योंकि एक तो ये आपके जो डार्क पिगमेंटेशंस होती हैं उनको तो कवर करता ही है, उसके साथ साथ ये आपको हाईलाइटिंग इफेक्ट देता है एंड जो आप कलर आई शेडोज़ के अप्लाई करते हो ना वो अच्छे से पॉपअप करता है। तो जो टी जोन एरिया है एंड आई एरिया है वहाँ पे आपने अच्छे से कंसीलर को अप्लाई करना है। Then start blending and eyes को हमेशा लास्ट में ब्लेंड की करना है because वहाँ पे बहुत ज़्यादा जल्दी क्रीजिंग हो जाती है। और जब भी हम आइज़ को अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं एंड उसी के तुरंत बाद हम बेकिंग कर देते हैं और उसके लिए ट्रांसलूसेंट पाउडर, बनाना पाउडर, आप ये चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। कॉम्पैक्ट पाउडर आप यूज़ कर सकते हैं, बट उनसे मेरे हिसाब से ज़्यादा बेस अच्छा सेट नहीं होता है। अगर आपको बेकिंग करनी है, जहाँ पे आपको क्रीजिंग का डर है या फिर स्वेट ज़्यादा आता है, लाइंस हैं बेसिकली आपके फेस के ऊपर, तो वहाँ पे आप इसको अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने मॉर्फी का यूज़ किया था बेकिंग के लिए। सॉफ्ट न्यूड का मेरे पास आई शेडो पैलेट है, तो ये कलर्स में हम यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लाइट ब्राउन शेड को अच्छे से अपर क्रीज लाइन पे अप्लाई कर लिया है एंड अब मैं डार्क ब्राउन शेड ले रही हूँ। एंड आप देख सकते हैं कोई भी फ़िल्टर नहीं इस वीडियो के ऊपर लगाया गया है, ताकि आपको अच्छे से कलर जो है वो निकल के आएँ एंड आपको अच्छे से क्लियर विजिबल हो। तो सेंटर में मैंने ग्रीन एंड फ्रंट पे मैंने गोल्डन कलर अप्लाई किया है। अब मैं इन कलर को मिक्सिंग कर रही हूँ इनकी, ताकि ये लाइक डिफर डिफर कलर्स नहीं लगने चाहिए, आपके अच्छे से कलर निकल के आने चाहिए। ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। डिटेल्ड में आई makeup के ऊपर अच्छे से क्लासेस आएंगी, तो वो क्लासेस भी आप ज्वाइन करना। तो अब हम लोअर लैश लाइन पे भी अच्छे से ग्रीन कलर का जो आई शेडो है वही उसी को अप्लाई कर लेंगे। अगर आप अपनी आंखों को बड़ा दिखाना चाहते हो तो आप न्यूड या फिर वाइट काजल भी अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने इस लुक को बहुत ज़्यादा ओरिजिनल रखा है। आ, मैंने कोई भी फेक लैशेज़ अप्लाई नहीं किए हैं, आप चाहें तो आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अभी यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का ब्रो पेंसिल। तो अगर हम जो चीज़ें आपकी फिलिंग नहीं है उनको फिल कर लेना है आपने। तो मेबेलिन का यहाँ पे मैं स्केच आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ एंड बहुत छोटा सा विंग बनाया था मैंने, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया था। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों आँखों के ऊपर अच्छे से अप्लाई हो चुका है eyeliner. And now I am gonna to use Maybelline का मस्कारा। लो लैश लाइन के ऊपर कोई अलग से मस्कारा नहीं आता है गाइस, आप उसी मस्कारे को अपनी लो लैश लाइन पे अप्लाई कर सकते हैं। So now move on to next step is MAC का थ्री इन वन पैलेट यूज़ कर रही हूँ, जिसमें आपको कंटूरिंग, ब्लशर एंड सब कुछ मिल जाता है। मेरा फोरहेड ज़्यादा बड़ा नहीं है तो मैंने फोरहेड और अपनी चीक को कट नहीं किया है, मैंने सिर्फ एक ब्रॉन्ज लुक दिया था। अगर आपकी फेस बहुत ज़्यादा गोल है, बहुत ज़्यादा मोटा है, आपको फिर अगर कंटूरिंग करनी है तो आप कर सकते हैं। Then I am going to apply blush और हाईलाइटिंग कर रही हूँ अपने पॉइंट्स को। एंड जो हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं उनको हमेशा ध्यान में रखिए। If you have any active pimple है तो हमेशा हाईलाइटिंग को वहाँ पे अवॉइड कीजिए। तो यहाँ पे मैं निक्स का न्यूड शेड लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। I love this shade, इतना ज़्यादा सॉफ्ट था ये लिप्स के ऊपर and I really really love this. So guys at the last पे हम सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रहे हैं अपने makeup को सेट करने के लिए निक्स का। And here is my final look. So guys enjoy this beauty shots.